नमस्कार, मैं गिरीश आप सभी का स्वागत करता हूँ heera agro industries में। और आज का जो पहला सवाल है वो पूछा है, नाम तो नहीं आ रहा भाई साहब का इधर, लेकिन उन्होंने सवाल ऐसा पूछा है कि ग्यारह हज़ार का ड्रिप कितने साल तक गारंटी मिलेगा, कृपया आप बताएँ, और क्या-क्या सामान आएगा उसका मेरे को दिखा दीजिए। तो देखिए, जो 11,500 का एक एकड़ का ड्रिप का हमारा पैकेज है उसकी दो साल की पूरी गारंटी वारंटी आती है। आ, मतलब उसी में उसमें वो सब चीज़ें हैं कि जो दिक्कतें आपको आ सकती है, तो दो साल के लिए आप बेफिक्र रहो। रहा कि उसमें क्या-क्या सामान आएगा, तो आ, मैंने कई सारे वीडियो में एक-एक चीज़ आपको दिखाई है, तो आप वो वीडियो देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पे वापस मैं वो दिखाते रहूँगा तो फिर बाकी किसान भाइयों का टाइम चला जाएगा, जो ऑलरेडी मैं वीडियो स्वरूप में दिखा चुका हूँ। और इसके ऊपर भी अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो हमने जैसे आपको बोला है कि आप हमारे इंजीनियर को सुबह आठ से शाम छः बजे तक कॉल कर सकते हैं, वो आपके सवालों के जवाब देंगे, आपको वीडियो कॉल पे सब इन्फॉर्मेशन देंगे। तो आप उनको कॉल कीजिए, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। अगला सवाल है गोविंद जी का कि व्हेंच्युरी के बारे में और उसके फिटिंग की जानकारी चाहिए, कीमत। तो देखिए, कीमत तो आप ऑनलाइन जाके देख लीजिए हमारे वेबसाइट पे, क्योंकि कई प्रोडक्ट की कई सारी वेरिएंट आती है, तो आपको कौन सा लेना है, आपके लिए कौन सा सफिशिएंट है मुझे नहीं मालूम। तो कीमत के लिए आप हमारे वेबसाइट पे जा सकते हैं, या हमारे जो इंजीनियर है उनको सुबह आठ से शाम छः बजे तक आप कॉल कीजिए और पूरी जानकारी लीजिए। रहा रहा व्हेंच्युरी का विषय, तो देखिए व्हेंच्युरी के बारे में मैं कुछ जानकारी दे दूंगा आपको कि व्हेंच्युरी मतलब क्या है कि जो भी खाद पानी में घुलती है उसको ड्रिप से माध्यम से देने की यंत्रणा व्हेंच्युरी। तो ये व्हेंच्युरी चलाने के लिए कोई भी प्रकार का ईंधन नहीं लगता है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं लगती है, पेट्रोल नहीं लगता है, पानी के दबाव के डिफरेंस पे ये काम करता है। मतलब आपके मुख्य पाइपलाइन को बीच में कॉक लगवा के आउटपुट से इनपुट में हम एक केजी प्रेशर का दबाव अगर क्रिएट करते हैं तो व्हेंच्युरी में ऐसी कुछ रचना रहती है कि जो उसमें जो नली है वहाँ की वो हवा खींच लेती है और वहाँ पे वैक्यूम बनाती है। वहाँ पे वैक्यूम बनाती है तो जो ड्रम में उसका फुटवा डाला है वहाँ से वो पानी खींचना चालू करती है और वो पाइपलाइन में के माध्यम से आपके ड्रिप तक पहुँचती रहती है। इसका अगर प्रिंसिपल बहुत सिंपल भाषा में बताना चाहे तो कभी कभार आपको कोई ड्रम में से पानी निकालना है तो आप नली डालते हो और मुंह से हवा खींचते हो तो हवा निकल जाती है और वहाँ से पानी आना चालू हो जाता है। जब तक वो पानी आता रहेगा तब तक वो कोई दिक्कत आती नहीं है, जब तक वो लेवर है या जब तक नली ऊपर नहीं आ जाती तब तक वो पानी आता रहेगा। तो वही प्रिंसिपल पे ये व्हेंच्युरी काम करती है। और व्हेंच्युरी मतलब क्या है कि व्हेंचुरी से अच्छा अभी हम सभी किसान भाइयों को फर्टिलाइज़र टैंक लगवाना सुझाते हैं, बताते हैं, उनको उपदेश देते हैं, क्योंकि फर्टिलाइज़र टैंक के तुल मतलब तुलना में व्हेंचुरी में जो बैक प्रेशर क्रिएट करना है, जो प्रेशर डिफरेंस क्रिएट करना है, अगर फर्टिलाइज़र टैंक 0.2 केजी पे काम करने वाला है तो व्हेंचुरी को एक केजी प्रेशर लग जाता है। तो इससे बैक प्रेशर बढ़ने की संभावनाएं बढ़ जाती है, पाइपलाइन फटने की संभावनाएं बढ़ जाती है और व्हेंचुरी में जो भी आपका खाद है वो पूरा घोलना पड़ता है। फर्टिलाइज़र टैंक में आसानी क्या रहती है भाई, आप डाल दो और घूम के आओ, दो चार घंटा दूसरे काम में करते आओ, वो ऑटोमेटिक जाते रहेगा। फर्टिलाइज़र टैंक में जो स्प्रेड करने की प्रोबेबिलिटी है वो व्हेंचुरी से ज़्यादा है, एक समान स्प्रेड करने की। तो अभी हम फर्टिलाइज़र टैंक प्रमोट करते हैं। आप अगर आपको उसके ऊपर इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप बताइए, मैं पूरी एक वीडियो बना के आपको बताऊंगा। अगला सवाल है रेनगन के बारे में कि पाँच हॉर्स पावर का छोटा जो इंजन आता है, टॉपलैंड टॉपलैंड कंपनी है, तो उसमें रेनगन चल जाएगी क्या? बिल्कुल चलेगी। आ, हमने इसके ऊपर एक वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है कि हमने कैसे इंजन लाया था आपको दिखाने के लिए, और उस पर हमने रेनगन चला के दिखाई है। तो आप वो वीडियो सर्च कर दीजिए यूट्यूब पे, अगर आप डालेंगे कि Heera rain gun work on diesel engine तो आपको वीडियो दिख जाएगी। तो उसमें पूरा डिटेल बताया है कि आ, किस प्रकार के इंजन पे ये रेनगन काम करती है, इसको फिटिंग कैसे करना चाहिए, कितने नीचे से ये पानी उठा सकती है, कितने लंबे तक ये पानी भेज सकती है, क्या-क्या अपने मतलब प्रिकॉशन लेनी चाहिए फिटिंग करते समय। तो ये सारी चीज़ें बताई है, आप वो वीडियो देख लीजिए, आपको ज़्यादा डिटेल में आंसर मिल जाएगा। एक बहुत इंटरेस्टिंग सवाल पूछा है पंद्रह हज़ार मराठी में है कि मतलब मैं हिंदी में ट्रांसलेट करके आपके लिए बताता हूँ कि पंद्रह हज़ार फीट की पाइपलाइन है तो अस्सी हेड है। तो उन्होंने पूछा है कि कितने एचपी की मोटर लगाए और कितनी इंची पाइपलाइन कर, करे। तो देखो, सबसे पहले तो मुझे ये आश्चर्य लग रहा है कि आपने हेड कैसे काउंट किया, ये एक बार चेक कर लीजिए। और यहाँ पे देखो, मैं आपको मोटर या पाइपलाइन नहीं बता पाऊँगा कि कौन सी लगवानी है, लेकिन मैं आपको एक रामबाण उपाय ऐसा बताऊंगा कि ये उपाय हर एक किसान भाई को लागू पड़ेगा और इस माध्यम से हर एक किसान भाई एक अच्छी मोटर या अच्छी पाइपलाइन कैसे चुनना ये तय कर पाएगा। तो देखिए, कोई भी मतलब आपका कुआं रहे, आपकी बोरिंग रहे, कितनी भी गहरी रहे, आपको पानी लेके जाना है वो कितना भी लंबा रहे, चढ़ उतार रहे, तो सबसे पहले क्या है कि आप एक अच्छी कंपनी आपके गांव में ढूंढो कि जो एक अच्छा मोटर बेचती है।
और दुकानदार को अगर नॉलेज होगा आपके यहाँ तो ठीक, ऐसा मत करो। कई बार क्या होते हैं, अपन जाते हैं और उनको बोलते हैं यार ऐसा ऐसा है, वो दुकानदार को नॉलेज नहीं रहता है, वो देखता है अपने पास कौन सी मोटर है और वही मोटर आपको सुझाव दे देता है। तो अगर ऐसा कुछ आपको डाउट लग रहा है तो वो दुकानदार को बोलिए कि भैया मुझे कंपनी के इंजीनियर से बात करवा के दे। और कंपनी के इंजीनियर से जब बात करेंगे, कई बार तो ऐसा होता है कि हर एक ज़िला, हर एक तालुका के लिए कंपनियों ने इंजीनियर अपॉइंट किए हैं, तो वो उनको बुला भी लेंगे। अगर नहीं बुला पा रहे तो भी आप फ़ोन पे बात कीजिए और मैं आपको बताता हूँ कि कैसे बात करनी है या क्या उनसे निकालना है। तो उनको बता देने का, एक्चुअल बता देने का कि आपका बोरिंग कितना गहरा है, उसमें कितना पानी लगा है। जब भी कभी आप बोरिंग करते हो ना तो बोरिंग मशीन वाला रहता है ना, उसको पूछ लेने का भाई कितना पानी लगा। और जब भी आप बोरिंग करते हो तो लिख लेने का कि भाई पहला पानी कितने फीट पे लगा था, फिर उसके नीचे अपन कितना गए, फिर आखिरी में कितना लगा है, ये सब पूछ लेने का। पत्थर, जो पत्थर था वो कितने फीट तक था, फिर मिट्टी लगी थी तो वो कितने फीट तक थी, नीचे और दूसरा कोई पत्थर, तो ये सब लिख के रखने का। जब भी आप बोरिंग करेंगे ये आपको हमेशा के लिए अच्छा, मैं तो बोलूँगा इसको लैमिनेशन करके रख देने का कि ये आपको 20 साल, 40 साल, 50 साल बाद भी ये इन्फॉर्मेशन लगती है। मानो कि 50 साल बाद आपकी बोरिंग में कुछ मोटर फंस गई और आपको अभी खींचना उसको, तो ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको मालूम रहेगी ना तो आपको काम करना आसान हो जाएगा। इससे ऐसा नहीं कि मोटर निकल जाएगी, लेकिन जब भी कोई भाई मोटर निकालने वाला आदमी आएगा वो पूछेगा भाई नीचे कितना पानी लगा था, पहला पानी कब लगा था, मिट्टी कब लगी थी, क्योंकि जब पत्थर है तब कोई पौधों के जो है रूट वो तो अंदर नहीं आएंगे, तो जितना एरिया आपका बोरिंग में मिट्टी था उतने एरिया में ही वो आएगा। तो ये सब लिख के रखने का। और मैं बता रहा था मोटर के बारे में, तो वो इंजीनियर से जब आप बात करेंगे ना तो उनको प्रॉपर सब जानकारी दे देने की कि आपके पास सिंगल फेज अवेलेबल है इलेक्ट्रिक या थ्री फेज है, फिर आपकी बोरिंग कितनी गई थी, कितना पानी लगा है, आपको कितना पानी की ज़रूरत है, आपने ऊपर जितना भी आपको क्षेत्र है उस हिसाब से थोड़ा देख लेने का कि कितने पानी की ज़रूरत है, आपको कितना खर्चा करना है मोटर के ऊपर। मतलब मान लीजिए कि कोई किसान भाई है, उनको ज़रूरत है दस एच पी के पानी की, लेकिन उनके पास पैसा ही नहीं है पाँच एच पी के ऊपर की मोटर डालने का, फिर क्या करेंगे? तो वो सब गणित उनको बता देने का, फिर वो मोटर आपको सिलेक्ट करके देंगे। फिर उनको और पूछ लेने का कि भाई इतना लंबा है, इतना चौड़ है, इतना लंबाई तक पानी इतना चाहिए मुझे। तो एक बार ये मोटर सिलेक्शन आपने वैसे करवा लेने का। फिर जब आपकी मोटर सिलेक्शन हो जाती है ना, तो उसी समय आपका ये भी तय हो जाता है कि आपको पानी कितना लेके जाना है, तो उसी हिसाब से आपको पाइपलाइन भी तय हो जाती है। मतलब मान लीजिए कोई किसान भाई ने अगर तय किया कि पाँच एच पी की हमको मोटर डालनी है और उसमें से फिर उतना ही पानी आएगा कि जितना ढाई इंची पाइप में बैठ रहा है, क्योंकि अगर आप तीन इंची का भी पाइपलाइन लगवा देंगे ना तो क्या हो जाएगा कि प्रेशर ड्रॉप आएगा, तो आगे आपको प्रेशर से पानी नहीं मिलेगा। अगर आप दो इंची का पाइपलाइन लगवा देंगे तो ज़्यादा प्रेशर आएगा, इधर पाइपलाइन फूटने की समस्या रहेगी। तो आप उस हिसाब से पाइप का चुनाव कर लेना। और यहाँ पे देखो आपको मोटर का भी उत्तर मिल गया और पाइप का भी। तो यहाँ पे क्या है कि कुछ सावधानी आपने बरतनी चाहिए कि भाई एक्चुअल इन्फॉर्मेशन इंजीनियर को देनी चाहिए। इंजीनियर को ये बताना चाहिए कि आपने पानी जहाँ पे लेके जाना है वहाँ पे आपको स्प्रिंकलर करना है। अगर स्प्रिंकलर करना है तो उसको बोल देने का भाई स्प्रिंकलर को चार के जी प्रेशर लगता है, स्प्रिंकलर को ज़्यादा प्रेशर लगता है, तो उस हिसाब से वो थोड़ा मोटर में चेंजेस करवा लेगा। अगर वहाँ पे लेके जाके सिर्फ आपको ड्रिप लगवाना है तो ड्रिप को एक के जी प्रेशर लगता है, तो उस हिसाब से उसको बता देना। और जो भाई को अभी कोई भी इरिगेशन का इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ पानी उठा के उधर लेके जाना है, उनको भी मैं एक सजेशन दूंगा, एक सूचना दूंगा कि आप भी अब भी ही मोटर का चुनाव ऐसा करें कि कम से कम उधर दो के जी प्रेशर मिले। मतलब आपका स्प्रिंकलर भी चलने की संभावनाएं बढ़ जाएगी और आपका ड्रिप तो चलेगा ही, तो बाद में आपका खर्चा बच जाएगा। तो इस हिसाब से सोचना चाहिए, इस हिसाब से काम करना चाहिए। इसके ऊपर हम जल्दी एक बड़ी वीडियो बनाने वाले हैं कि किस प्रकार की मोटर आती है, पूरा एक बुकलेट आता है मोटर का, तो कौन-कौन सा उसमें टाइप आता है, वाटर आ, मतलब अंदर वाटर रहता है कुछ मोटर में, कुछ मोटर में ऑयल रहता है, कौन सा कहाँ पे इस्तेमाल करना चाहिए, हेड मतलब क्या, वो हंडी वाली मोटर मतलब क्या, तो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल ओपन वेल मतलब क्या है। तो इसके ऊपर मैं पूरी एक वीडियो बनाऊंगा। हम जल्दी ही कुछ नए फॉर्मेट में आपके सामने हाजिर होने वाले हैं, तो वहाँ तक आप वेट कीजिए। तो आज का दूसरा सवाल मैं ले लेता हूँ। एक गुज्जर किसान भाई है, उन्होंने गुज्जर नाम लिखा है उधर, गुज्जर थ्री वन फाइव टू ऐसा नाम दिख रहा है। तो उन्होंने बोला है कि आप लोग कीमत और मिलने का स्थान क्यों नहीं बताते। तो देखो इसके ऊपर मैं कई बार उत्तर दे चुका हूँ कि देखो परसों मैंने अमेजॉन से कुछ खरीदा था और उनकी जो रिटर्न की विंडो थी वो बंद हो गई थी, या मुझे बात करनी थी किससे, मुझे कुछ मन में डाउट था, तो वो खरीदी मेरी दस दिन आगे निकल गई। क्यों? मुझे खरीदना था दस दिन पहले, क्योंकि मेरे मन में जो सवाल थे उसके जवाब ही वहाँ मिल नहीं रहे थे। फिर वो उनको मैंने चैटिंग में ड्राप किया, फिर उन्होंने दो दिन बाद उत्तर दिया। तो भाई हमको ये थोड़ी गलत लगता है। तो हमने आपके लिए एक इंजीनियर की टीम बैठाई हुई है कि जो सुबह आठ से शाम छः बजे तक आपके कॉल उठाती है, आपको पूरी जानकारी देती है, आपके मन में जो भी सवाल है उसका जवाब देने की कोशिश करती है। तो इसका फ़ायदा क्या होता है कि आपको जो चीज़ की ज़रूरत है वही चीज़ आपको दी जाएगी, नहीं तो फिर गलत चीज़ दी जाएगी। अभी जैसे कि मैंने ट्राईपॉड मंगवाया था, ये वीडियो शूटिंग का सेटअप तो थोड़ा हम बड़ा कर रहे थे, तो मैंने ट्राईपॉड मंगवाया था, ये सत्य घटना है। और वो ट्राईपॉड जब आया तो उसकी हाइट कम निकली, फिर वो सब जमेरे हो गए, भाई वापस दो, ये करो वो करो। अगर तभी उनकी उन्होंने अगर कॉल सेंटर अवेलेबल करवाया रहता था तो हम बात कर लेते थे, उनको पूछ लेते थे कि भैया हमको इतनी हाइट चाहिए, इस तरीके का वज़न उन्होंने उठाना चाहिए। तो ऐसी गलती ना हो और गलत चीज़ आपको ना दी जाए इसके लिए, क्योंकि सर देखो ट्राइपॉड मैंने मंगवाया था और ट्राइपॉड गलत निकला, मैंने वापस दिया, इससे मुझे कोई नुकसान नहीं हुआ। लेकिन किसानों का क्या है कि किसानों की एक फसल खड़ी है, अगर मान लो आपने कुछ चीज़ मंगवाई और गलत आ गई तो आप फिर उसका इस्तेमाल कैसे करेंगे? और जब फिर वो रिप्लेस भी होगी, हम करें करके भी देंगे आपको, लेकिन तब तक फिर आपकी फसल को पानी कैसे देंगे? तो इसके लिए हमने एक प्रॉपर यहाँ पे इंजीनियर की टीम बैठाई है, आप उनको कॉल कीजिए, आपके सारे समस्याओं के जवाब आपको मिल जाएंगे। अभी मैं देख लेता हूँ कि लाइव किसी ने कुछ कमेंट किया है क्या, नहीं तो फिर आज का सेक्शन बंद करते हैं और कल बाकी चीज़ों का भी जवाब देने की कोशिश करूँगा।